कि सर माननी एक उपसभापती महद है मैंने कभी किसी पे टिका टिपनी नहीं की जब बहुत अंदर दर्द हुआ तब भी तो मैंने दर्द वाली कोई बात ही नहीं की थी मैं तो सीधे तोर पर आपसे कहता हूँ आर अच्छन खतम कर देंगे जाती को खतम करो पहले हमारे आपके अंदर जायों यह दों एड्रेस एक अर्ट इसा करता नहीं हूं आज ना जाने क्या हो गया सर बच्पन से एक कहानी पढ़िये हम सब ने पढ़ी होगी सर अक्सर कहानी में होता था एक गरीब ब्रामन था सर कभी सुना है कि एक गरीब दलित था नाम की कोई कहानी हो एक गरीब कुमार था एक गरीब मला था एक गरीब ठाकुर था एक गरीब यादब था एक गरीब कुर्मी था क्योंकि उसके लिए कहानी नहीं बन सकती सर वो हकीकत है फिक्शनल चीजों पर कहानीया बना करती है और हमसे उम्मीद की जाती है कि हम यहाँ बैठ करके मध्य रातरी की रॉबरी पर मोहर लगा दे मिटनाइट रॉबरी पर लॉबरी था जा रही है इसलिए नहीं करेंगे बाबजूद घ्रांतिया पहला ही जा रही है हमारे बारे में एक लिएनेट कहन का गाना है एवरीबडी निव तर बोट वस लिकिंग एवरीबडी निव दे लिकिंग बोट लाइज अफ दे कैप्टेन और आप चाहते हैं चीर लीडर बन जाए हम गाने गाने लगे उस औरकेस्टर और उस कोरस में शामिल हो जाए नहीं सर हम बाबा साहब के मुरीद लोग है हमें सम्विधान सभा की बैठकों से हमने प्रेर ना ली है कि सम्विधान सभा की बैठकी आत्मा थी कि एक एक आर्टिकल पर बात हुआ करती थी मैं मेरा मुझको वाली जुबान नहीं थी कि साहब तेरे सुबा कीजए साहब तेरे शाम कीजए ऐसे सम्विधानी के रवायतें नहीं चलती है ऐसे मुल्क नहीं चला करता है चला करता होगा कोई और मुल्क प्रजातंत्रिक ब्यवस्था में राज तंत्र में प्रजातंत्रिक ब्यवस्था है जब जब किसी व्यक्ति के इर्दगिर्द ताना बाना बुनोगे ब्यवस्था लहलुआन होगी नीती और नियत दुनों जबीन पे उंधे मुख खड़े मिलेंगे सर कई बार कमाल की बात है तीन अप्रील से मैं आया हूँ यहाँ कई दफ़ा जाती पे चर्चा हुई सर हमारे अपने एक साथी कह गए कि गरीबी की कोई जात नहीं होती है मैं इसी सदर में कहा है सर कि यह शायराना लगता है काव्यात्मक लगता है सुमने में अच्छा लगता है सर सच तो यह है कि जातियों में गरीबी है एक सेंपल सर्वे कर लिए कहीं सो लोगों का 90 लोग मिलेंगे OBC, SC, ST 90 से ज़्यादा मुसल्मान तब जाकर के आप कहोगे कि गरीबी की कोई जाती नहीं होती सर यह हिंदी फिल्मों के डालग पर नहीं बात होनी चाहिए यह हम अक्सर क्या करते हैं इस तरह की चीजों को कहते हैं तालियां बस्ती है सर आरेक्षन के बारे में नजाने कितनी दफ़ा बात हुई है यह तमाम लोग जानते हैं रामभिलाज जी जानते हैं हमारे मंतरी महद है आरेक्षन सर आमदनी बढ़ाओ योजना नहीं है अरे पढ़िये ने संबिधान सभाती बैठों को चर्चा सुनिये ना बाबा सहब क्या कहते हैं बार्बोरियजम नाम की बीमारी का जिकर करते हुए कहते हैं कि ऐसे मधिस्थाइं ऐसी बातें वही लोग करते हैं जिन को समझ नहीं है ठीर इंकम जनेरेंशिन प्रोग्राम नहीं है यह मनरेगा की तरह poverty elevation program नहीं है हमने आरक्षन को मनरेगा की श्रेनी मला दिया ऐसा नहीं होता है आरक्षन पृतिने दोईतों का मामला है सर और जिनको गुरेज है आरक्षन से अभी भी पृतिने दोईतों देख लिए प्रफिसर राम गुपाल जी बता गए सर क्याबिनेट से शुरू कीजिए और संसद के आखरी पाइदान तक आईए आपको पता चल जाएगा कि जाती ब्यवस्था का सर कितना है और तब बात होती है कि जाती अब यह अब आप आप हमको तो एक शीज़ बहुत वालियूम नाइन है सर कॉंस्टेंट इसेंबली डिबेट का मैं आगरह करूंगा उप सभापती महुद है हमारे भाजपा के लोग विपक्ष के लोग सब पढ़ें सर एक बार जानना चाहिए सर कैसे कद के लोग थे और क्या सोचते थे और कैसे सोचते थे इस तरह की सोच नहीं थी अचानक में एक वाटस अप फ़रवर्ड आया मैं तो इनका स्टेट्मेंट अब अबजेक्टिव आखरी में रखाता लगिन अभी पढ़ देता हूँ स्टेट्मेंट अब अबजेक्ट्स और वीजिन्स सर अगर इसको मैं रीनेम करूँ तो कहूंगा स्टेट्मेंट अफ सब्जेक्ट्स और अन वीजिन्स सर उपनिंग लाइन पढ़िया अच्प्रेजेंट इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन अब सिटीजिन्स कहां से ग्यान पाया भाई कहां पठ रहा है इतना बड़ा ग्यान हमें तो नहीं मिला मंदल कमिशन सर जब आया ना वालिमिनस दस्तावेज के साथ आया जातियों के आँखडे आये जातियों की संख्या आई और तब कहा गया कि चुकि सुप्रीम कोट की बार है एक कि 49.5% 50 को एकसीड नहीं करेगा बावजूद इसके क्या बादी 52 थी सकता इसमें मखदूद कर दी गई सर अगर बैरियर अगर धाला उठाया है ना सर तो धाला ऐसा मत करो कि एक ट्रेन के गुजरने के लिए करो जो सारी ट्रेन है OBCS की S C's की S T's की फैसला कीजिए इतियासिक फैसला होगा संसब संकिर्न दायरों में सोचने के लिए नहीं बनी है संसब दली आधार पर मैं तो भाजपा के साथियों से अगरा करूंगा आप मेंसे कई लोग सेंटरल हॉल में मिलते हो आपके अंदर पी रहा है मैं जानता हूँ आप परिशान हैं क्योंकि विचार के गुच्छे के आधार पर मैं किताब का पूरा नाम नहीं ले रहा हूँ एक किताब है बड़ी मशूर किताब है मेरे रास्चिया ध्यक्स ने हो 2015 के चुनाओं में बिहार के गाउं गाउं में बता दिया था नाम ले ही नहीं रहा हूँ मैं मैं नाम नहीं लेना चाहता कि ये जो थौट्स किसी बंच से निकल करके आ रहे हैं जिस पेर में ही दोश है उस थौट्स के आधार पर निड़ने ले रहे हो कौन सा दस्तावेज है जिसने आपको ये बता दिया मैं तो हस के कह रहा था अज किसी से कि अगर मैं बिस्विद्याले की नौकडी में नहीं होता मौफी के साथ कहता हूं सार एफिडविट गवा है एक हजार स्कौार फिट का मकान नहीं है मेरे पास मैं भी हो जाता ये कौन सी सोच कौन सी समझ पे चीज़ों को ला रहे है मिलता आप एक एक कदम आपके बारे में एक चीज मुझे हमेशा बहुत अच्छी लगती है और मैं तारीफ करता हूँ पुरानी फिल्मों में एक गाना था ठहरे हुए पानी में कंकर न मार आप ठहरे हुए पानी में कंकर मारते हो और देखते हो तरंग कैसी पाइदा हो रही है वाटर टेस्ट करते हो वाटर टेस्ट कर रहे हो आपने कंकर डाला ये 10 परसेंट का और देखे रहे हो कि तरंग कैसी पैदा हो रही है सर ये तरंग लील जाएगी आज जो लोग आज जो लोग चुप्पी साधे हुए हैं चाहे कहीं बैठे हुए हो ये रास्ता तै हो रहा है कि जातिगत आरक्षन को खात्ब कर दिया जाए क्यों नहीं सदेन सम्वेट सर वे मने तो अमेंट्मेंट लगाया था दुर्भागे मेरा कई चीजों मेरा था इसमें भी दुर्भागे था हम और हमारी साथ ही ने लगाया था वो अमेंडमेंट एक्सप्ट नहीं हुए क्यों नहीं Sir Sir, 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 maiden speech Sir, sir, maiden speech इस प्रद्धाने मंतरी जी के सामने बोलना चाहता था, अब ओ आए नहीं तुमें क्या करेंगा? सब्सक्राइब दो मिनिट लूगा सर एक चीज जो सब थोड़ा यहां बहुत महातुपुन मसला है सर मैंने समरिधान सभा की बैठकों का जिक्र किया सर मैं मैं आज आज कई अख़बार सबने पढ़े होंगे सर बैकवर्डनेस को ले करके अब कैसे डिफाइन कर रहे हो बैकवर्डनेस इतनी समझ का भाव कैसे हो सकता है बड़े बिद्वान मंत्री हैं सर इस मंत्री मंडल में शायद उनकी सुनी नहीं जाती है यह वो बोल नहीं पाते हैं सर सर अच्छे वकील कोई भी होते ना कॉंस्टिटिशनल अंटिनेबिलेटी एंड लीगल इंटिनेबिलेटी दूनों की आधार पर इसको खारिज किया जाए लेकिन यह पूरी की पूरी सरकार वाट्साप पे चल रही है सर मैं आपको एक चीज जो कहना चाहता हूं सर अगर कि विखत्र को हैतने में क्या डर लग रहा पकूर निजी ऑगर कौन सी नीजी होता है पिर से अब जातिकद जंगन्हा के आंकडिनों के बैटेasında लेखों क्या घरा रहा है आपको क्या OBC की आबादी 65 से अरसर प्रसेत है क्या SC SC की आबादी ज्यादा है और आबादी के हिस्सेदारी की हमारी मां ये फिर से चली पड़ेगी सर एक आखरी टिपनी में करना चाह रहा था सर बुरा ना माना जाए मेरे सर बड़ी मुश्किल से सर आदर्नी उपसभापती महद है उपसभापती महद है उपसभापती महद है गोर फरमाया जाए सर बड़ी मुश्किल से सुबह में ये हासिल किया सर रंग भी मिलता जुलता है सर ये जुन जुना कहते है इसे आम तोर में यह जुन्जना सत्प पुर्टिस्थान के पास है हिलता है बजता नहीं यह सब में आखरी टिपनी चुकि हम एक मात्र दल हैं जो खुले आम बिरोद कर रहे हैं हम कह रहे हैं कि आप पिछ रो आप एंटी बेकवर्ट एंटी घलित हो और यह डंपके की चोट पर कह रहे है आपके मन साव वाचा करमना में ये चीज़े हैं आखरी में मैं यही कहना चाहूंगा सार हो गया हुजूम देखके रस्ता नहीं बदलते हम किसी के डर से चाह कोई हो सर तकाजा नहीं बदलते हम